हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हो? उम्मीद आप सब बहुत अच्छे होंगे। देखिए, आज मैं आपके लिए प्यारा सा डिज़ाइन लेकर हाजिर हूँ। चलिए शुरू करते हैं। इससे आप ब्लैंकेट, शॉल कुछ भी बना सकते हैं। इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पे गांठ लगाएंगे। धागे को इस तरह से पकड़ेंगे, इस तरह से घुमाएंगे धागे को, या इसको इस तरह टर्न करेंगे, यहाँ से इसको धागे को निकाल लेंगे। अब हम यहाँ पे चैन लेंगे। चैन आप जितनी लंबी चाहे ले सकते हैं, लेकिन वो चैन आप पाँच पाँच फंदों के जोड़े से लेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच हो गए। फिर से पाँच लेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। इसी तरह से पाँच पाँच फंदों के जोड़े से आप चैन लेंगे। मैं अभी बनाकर दिखाती हूँ आपको। ये देखिए, मैंने चैन बना ली है। पाँच प्लस पाँच प्लस पाँच करके आप चैन लेंगे और प्लस में दो चैन और लेंगे। अब हम एक, दो, तीन, तीन चैन छोड़ के चौथे वाले में यहाँ पे इस तरह से डबल क्रोशी बनाएंगे। ये देखिए, ये चैन जहाँ से हमने सेम ये पहला डबल क्रोशी लिया, उसी चैन में से हम दूसरा डबल क्रोशी बनाएंगे। तो देखिए, एक, दो, तीन, तीन हो गए। ये तीन चैन थी, एक डबल क्रोशिया, फिर एक डबल क्रोशिया। अब हम एक, दो, तीन, तीन तीसरी वाली चैन में दो चैन छोड़ के तीसरी वाली चैन में इस तरह से सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। ये देखिए, अब फिर से दो चैन छोड़ के एक, दो, तीसरी वाली चैन में डबल क्रोशिया बनाएंगे। अभी सेम इसी चैन में से हम इसी तरह से पांच डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो, दो हो गया, तीन, चार, ये पाँच, एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच डबल क्रोशिया हो गए। अब फिर से दो चैन छोड़ के तीसरी वाली चैन में इस तरह से सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। और फिर दो चैन छोड़ के तीसरी वाली चैन में डबल क्रोशिया बनाएंगे। अब सेम इसी चैन में से फिर से हमें पांच डबल क्रोशिया बनाने हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच। देखिए पांच डबल क्रोशे हो गए। अब फिर से दो चैन छोड़ के तीसरे वाले चैन में हम इस तरह से सिंगल क्रोशे बनाएंगे। ये देखिए अब फिर ये एक दो तीन लास्ट वाली चैन में हम यहाँ पे दो तीन डबल क्रोशे बनाएंगे। ये देखिए जैसे शुरू में हमने तीन डबल क्रोशे हो गए थे, तीन चैन एक डबल क्रोशिया और एक डबल क्रोशिया ये, यानी टोटल तीन डबल क्रोशे हो गए थे। सेम उसी तरह से हम लास्ट वाले में भी तीन डबल क्रोशे बनाएंगे। दो तीन, तीन डबल क्रोशे हो गए। ये पहली लाइन हमारी पूरी हो गई है। ये देखिए अब हमें क्या करना है, इस तरह से सिंगल क्रोशे लेंगे। सिंगल क्रोशे लेने के बाद जब हमने पहले इधर साइड से सिंगल क्रोशे बुना था, इसी में इधर साइड से हम यहाँ पे पांच डबल क्रोशे बनाएंगे। एक दो, सेम जगह से इसी में से ही हम पांच डबल क्रोशे बनाएंगे। तीन चार पाँच, एक दो तीन चार पाँच, पाँच डबल क्रोशे हो गए। अब जो ये हमने पांच डबल क्रोशे लिए थे इसके सेंटर में एक दो, दो छोड़ के तीसरे वाले में सिंगल क्रोशे बनाएंगे। ये देखिए अब फिर से हम जो ये सिंगल क्रोशे लिया था इसमें यहाँ पे पांच डबल क्रोशे बनाएंगे। एक दो तीन चार पाँच। ये देखिए पांच डबल क्रोशे हो गए। एक दो तीन चार पाँच। अब हमें एक दो तीन फिर से इसी के सेंटर में से इस तरह डबल क्रोशे सिंगल क्रोशे बनाएंगे। फिर से जो ये सिंगल क्रोशिया हमने यहाँ पे बनाया था इसमें पांच डबल क्रोशे बनाएंगे। एक दो, तीन, चार, पाँच। एक, दो, तीन, चार, पाँच। पाँच डबल क्रोशे हो गया। अभी लास्ट वाले में जो हमने तीन चैन ली थी, एक, दो, तीन, तीसरी चैन में यहाँ पे इसको सिंगल क्रोशे बुन देंगे इस तरह से। ये देखिए हमारी दूसरी लाइन कंप्लीट हो चुकी है। अब हम यहाँ पे तीन चैन लेंगे, एक, दो, तीन। तीन चैन लेने के बाद इस तरह से घुमाएंगे इसको। अब फिर से जैसे हमने शुरू में एक, दो, तीन ये दो डबल क्रोशे लिए थे, सेम इसी में से ही दो डबल क्रोशे और बुनेंगे। एक, दो, दो डबल क्रोशे हो गए। अब इसके सेंटर में यहाँ पे सिंगल क्रोशे बुनेंगे, ये देखिए। और फिर जो हमने सिंगल क्रोशे लिया था इसमें हम पांच डबल क्रोशे बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच। एक, दो, तीन, चार, पाँच हो गए। अब फिर से इसके सेंटर में सिंगल क्रोशे बनाएंगे। हर बार जो ये, ये आएगा इधर साइड से, इसके बीच में सिंगल क्रोशिया, और जो ये सिंगल क्रोशिया लिया था इसमें पांच डबल क्रोशिया बुनेंगे हर लाइन में। फिर से इसमें पांच डबल क्रोशिया, एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच डबल क्रोशिया हो गए। अब इसमें सिंगल क्रोशिया, अब लास्ट में जो हमने एक सिंगल क्रोशिया लिया था इसमें इस तरह से, इस तरह से तीन डबल क्रोशिया, एक, दो, तीन। हर बार इसी तरह से हम बनाएंगे। एंड में पहले तीन, फिर दूसरी वाली में, अ, सिंगल क्रोशिया, फिर तीन डबल क्रोशिया। इसी तरह से हम ये पूरा पैटर्न कंप्लीट करेंगे। अगर वीडियो पसंद आती है तो लाइक शेयर ज़रूर करना। ये देखिए सेम इसी तरह से मैंने पूरा पैटर्न बनाया था। अगर वीडियो पसंद आती है तो लाइक शेयर ज़रूर करना, चैनल सब्सक्राइब करना। Thank you for watching.